Hello everyone, welcome to my channel spicy aroma Sudha ki Rasoi. गर्मियाँ शुरू हो गई हैं और इस गर्मी की पहली icecream recipe मेरे चैनल पर है rajbhog icecream recipe, जो घर पर बहुत ईजिली बना सकते हैं और rajbhog icecream तो सभी की फेवरेट होती है। और मैं बता दूँ, icecream में यूज़ की जाने वाली सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ मैंने इस icecream को तैयार की है। rajbhog icecream है तो इसमें ड्राई फ्रूट्स और स्पाइसेस जाने वाले हैं, जिसका प्रीमिक्स बना के मैंने रखा था और इस icecream में यूज़ किया है rajbhog icecream बनाने के लिए। rajbhog icecream बनाने के लिए आप किस प्रीमिक्स का यूज़ करेंगे इसकी डिटेल मैं आगे बताऊंगी और उस प्रीमिक्स की video link डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप देख सकते हैं उसे। और उस प्रीमिक्स को बना लें तो उसे आप thandai recipe, thandai drink, icecream या फिर किसी भी तरह की और रेसिपी बना सकते हैं। और इस icecream को बनाने के लिए मैंने हैंड विस्कर का यूज़ किया है और नॉर्मल घर में जो सभी के मिक्सर जार होता है उसका यूज़ किया है। मैंने किसी भी तरह का इलेक्ट्रॉनिक विस्कर का यूज़ नहीं किया है। अगर आपके घर में इलेक्ट्रॉनिक विस्कर नहीं है तो भी आप इस icecream को बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं rajbhog icecream को बनाना। तो यहाँ पर icecream को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बॉयल्ड एक लीटर मिल्क लिया है। तो उबला हुआ दूध है, आप कच्चा दूध, फ्रेश दूध भी ले सकते हैं और उबला हुआ भी ले सकते हैं। उसमें डाल दिया है हाफ़ कप शुगर, थोड़ा हाफ़ कप से शुगर कम भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर हाफ़ कप है मिल्क पाउडर। तो मिल्क पाउडर भी थोड़ा मीठा होता है अपने आप में, तो शुगर की क्वांटिटी थोड़ी कम कर सकते हैं। और ये corn flour है, इस तरह का पैकेट आता है, तो इसे अभी यूज़ करेंगे। और यहाँ पे सी एम सी पाउडर का यूज़ कर रही हूँ, जो वन फोर्थ टी स्पून ही लगेगा एक लीटर दूध की icecream बनाने के लिए।
अब आप ये जानना चाहेंगे कि icecream में corn flour और सीएमसी पाउडर का यूज़ क्यों किया जा रहा है। corn flour का यूज़ करने का पर्पज़ है कि आप कोई whipping cream नहीं डाल रहे हैं तो कॉर्न स्टार्च ईज़िली सबके घर में किसी न किसी दूसरी रेसिपीज़ को बनाने के लिए अवेलेबल रहता ही है। तो सिर्फ ये दूध को थिक करने के लिए, ताकि दूध की दूध की कंसिस्टेंसी थिक हो सके, तो सिर्फ ये दूध को थिक करने के लिए डाला जाता है। दूध की कंसिस्टेंसी थिक होगी तो icecream बहुत अच्छी बनेगी। तो ये दूध की थिकनेस के लिए corn flour का यूज़ होगा। और सीएमसी पाउडर दूध की जो icecream की थिकनेस है वो बरकरार रहे तो उसके लिए यूज़ किया जाता है। तो जो सीएमसी पाउडर है वो जो icecream की थिकनेस है वो उसे इम्प्रूव करता है और उसे बनाए रखता है। और आप देख रहे होंगे यहाँ पे लिखा है icecream इम्प्रूवर, तो सीएमसी पाउडर इसके लिए होता है। और ये एक तरह से प्रिजर्वेटिव्स का भी काम करता है icecream के लिए।
तो पहले हैंड विस्कर के थ्रू जो हमने चीनी दूध में और पाउडर मिलाया है उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें लम्स ना रहे। तो अभी गैस पे दूध को नहीं चढ़ाना है और दूध बॉयल्ड है लेकिन बिल्कुल ठंडा है, रूम टेम्परेचर पे है। तो चीनी और मिल्क पाउडर को मिक्स कर लिया है। गैस ऑन कर देंगे और इस पर चीनी और मिल्क पाउडर मिक्स किया हुआ दूध को इस पर रख दिया है और इस तरह से मिक्स करते रहेंगे जब तक इसमें बॉयल ना आ जाए।
अगर इसे हम चलाएँगे नहीं तो नीचे पाउडर बैठ जाएगा और वो जल जाएगा और लम्स आ जाएँगे। बॉयल आ चुका है इसमें अच्छे से। तो अब बॉयल आने के बाद थोड़ी थोड़ी देर पे भी मिक्स करते रहेंगे हैंड विस्कर के थ्रू ताकि इसमें गुठलियाँ ना बनने पाएँ। तो अच्छा बॉयल आ चुका है तो चलते हैं दूसरे प्रोसेस पे। तो दूध को मीडियम फ्लेम पे उबलने देंगे और यहाँ पे एक स्लरी बना लेते हैं, जिसमें मैंने half cup room temperature milk लिया है और one and half tablespoon cornflour डाल दिया है और यहाँ पर one fourth teaspoon C M C powder use कर रही हूँ। सिर्फ एक लीटर दूध की icecream बनाने के लिए one fourth teaspoon C M C powder use करेंगे और आप सी एम सी पाउडर की एक्सपायरी डेट देख लें, एक्सपायर्ड ना हो वो। और बस दूध में हमने कॉर्नफ्लोर को और सी एम सी पाउडर को मिक्स कर लिया है। सी एम सी पाउडर दूध में इतने अच्छे से घुलेगा नहीं, थोड़े से दाने रह जाएँगे, लेकिन उसकी चिंता नहीं करनी है। आप दूध में जब मिक्स करेंगे उबलते हुए दूध में और चलाते हुए तो वो बाद में उसमें डिज़ोल्व हो जाता है। और जब इस मिक्सचर को उबलते हुए दूध में डालेंगे तो चलाते रहेंगे। यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ स्पैचुला पे कि दूध की लेयर जो है अभी बहुत ज़्यादा थिक नहीं हुई है। तो जैसे ही मैं स्पैचुला पे दूध को ले रही हूँ तो वो बहुत आसानी से गिर जा रहा है और उस पर कोई भी लेयर या कोटिंग अच्छे से नहीं हो रही है। अब आप देख रहे हैं दूध को उबलते हुए थोड़ा टाइम हो गया है और दूध गाढ़ा हो गया है और एक हल्की सी कोटिंग स्पैचुला पे आ गई है। इस पॉइंट तक दूध को उबाल लेना है। यहाँ पर rajbhog icecream है तो थोड़े से केसर के धागे डाल देंगे जिससे इससे अच्छा अरोमा आता है और थोड़ा सा कलर भी अच्छा लेता है। दूध को उबलते हुए पंद्रह से सोलह मिनट हो चुके हैं, गैस बंद कर दिया है और दूध को गैस के ऊपर से उतार लिया है। अब इसे ठंडा करेंगे, रूम टेम्परेचर में आना, आने देंगे और रूम टेम्परेचर तक आने तक बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि इसके ऊपर कोई मलाई ना पड़े। और ये ठंडा होने के बाद थोड़ा और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ठंडा हो चुका है ये। तो यहाँ पर हमारा icecream बनाने वाला बेस तैयार हो गया है। जब ये icecream बेस रूम टेम्परेचर में आ जाए, रूम टेम्परेचर में आने के बाद थोड़ा ये और गाढ़ा हो जाता है और कलर अच्छा आ जाता है। अब इसे मैंने एक ऐसे कंटेनर में शिफ्ट कर दिया है जिसका ढक्कन बहुत ही टाइट है, मतलब रबड़ के साथ है, इसमें हवा नहीं जाने वाली है। तो आप भी मेक श्योर कर लें कि ऐसे ही डिब्बे का यूज़ करें। तो यहाँ पे ढक्कन से लॉक कर देंगे और इसे जमने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर मैंने वापस फ्रिज से निकाल दिया है और यहाँ पर ये सेमी सेट हुआ है, मतलब आधा ही सेट हुआ है और इसे आधा सेट होने के लिए भी 10 से 12 घंटे लग जाते हैं। फ्रीज़र को बिल्कुल हाई पे कर दे और 10 से 12 घंटे के लिए आप इसे छोड़ देंगे सेमी सेट होने के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सेमी सेट हुआ है, मतलब आधा ही जमा है और इसे एक बार फिर से हमें चलाना है। तो मैंने स्पैचुला से इसे एक बार इस तरह से डिब्बे से अलग कर लिया है। तो इसे वापस विस्क करना है, तो हैंड विस्कर के थ्रू इसको विस्क करूँगी। तो जिसमें, जिस डिब्बे में icecream सेट किया है वो छोटा है तो उसमें अच्छे से विस्क होगा नहीं। तो एक मैंने बड़ा जा, बड़ा बॉल लिया है जिसमें ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ और इसमें ट्रांसफ़र करने के बाद हैंड विस्कर का यूज़ करते हुए इसे एक अच्छी स्मूथ कंसिस्टेंसी होने तक हमें चलाना है, यानी कि विस्क करना है।
अगर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक विस्कर है तो आप उसके थ्रू भी विस्क कर सकते हैं। उस इलेक्ट्रॉनिक विस्कर के थ्रू टाइम भी कम लगता है और एक अच्छा रिजल्ट भी आता है। बट मेरे पास भी नहीं है, मेरा विस्कर भी ख़राब हो चुका है, तो आपके पास भी नहीं है तो आप हैंड विस्कर का यूज़ करते हुए बड़ी आसानी से घर पे icecream बना सकते हैं। हैंड विस्कर के थ्रू इसे तब तक विस्क करना है जब तक आपको एक सेटिस्फैक्शन स्मूथ टेक्सचर वापस ना मिल जाए। तो यहाँ पर कुछ तीन से चार मिनट ही लगते हैं और वापस ये एक स्मूथ कंसिस्टेंसी में आ गया है। तो बस इतना ही हमें काम करना है। अब यहाँ पर एक चीज़ और डाल रही हूँ जो है घर की मलाई। तो ये बिल्कुल फ्रेश घर की मलाई है। आप बाहर की फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप घर पे मलाई इकट्ठी करते हैं तो फ्रेश क्रीम के बजाय आप घर की मलाई यूज़ करें। यहाँ पर मैंने एक लीटर दूध की icecream बनाने के लिए पाँच से छः बड़े चम्मच आप घर की मलाई ले सकते हैं। बट मेक श्योर कर ले कि उस मलाई में कोई ख़राब स्मेल ना हो, पुराना ना हो, फ्रेश हो, मतलब तीन चार दिन पहले निकाला हुआ जो आप फ्रिज में स्टोर करते हैं उसे ले सकते हैं। तो जो ऊपर की लेयर है वो थोड़ी सी सख्त है तो इसे थोड़ा साइड कर दिया और नीचे की सॉफ्ट वाली मलाई मैंने ले ली है।
तो मलाई को भी हैंड विस्कर के हेल्प से विस्क कर लेंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। लेकिन अगर आपने मार्केट वाली फ्रेश क्रीम ली है तो उसे भी हाफ कप से थोड़ा ज़्यादा लेके आप विस्क नहीं करेंगे, आप डायरेक्ट इसमें icecream बेस में मिला के उसे हैंड विस्कर से विस्क करेंगे, अलग से विस्क नहीं करेंगे। जब मलाई थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए तो जो हमारा icecream बेस है उसमें से थोड़ा सा पार्ट लेके इसमें मिक्स करेंगे और एक अच्छा सा स्मूथ बैटर तैयार कर लेंगे। जैसे ही स्मूथ बैटर हमें मिल जाए, हम इस सारे मिक्सचर को वापस जो हमारा पूरा icecream बेस है उसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। तो इसमें डालने के बाद अच्छे से वापस मिला लिया है मैंने सारी चीज़ों को। तो आपने देखा एक बार सेमी सेट होने के बाद icecream बेस को फेंटा है मैंने और मलाई मिलाई है। इसको फिर से सेट होने के लिए रखेंगे फ्रीज़र में और अब पूरी तरह से हम सेट करेंगे। वापस उसी डब्बे में ट्रांसफ़र कर रही हूँ और एयर टाइट ढक्कन के साथ इसे फ्रीज़र में रख देंगे और अब इसे पूरी तरह से जमने के लिए छोड़ देंगे। अगर आप इसे रात में रखते हैं इस तरह से वापस विस्क करके तो पूरी रात फ्रीज़र में रहने दें और अगले दिन 11-12 बजे आप फ्रीज़र से बाहर निकाल के वापस इसे ब्लेंड करेंगे या विस्क करेंगे। तो ये अभी जो मैंने निकाला है ये 15 से 16 घंटे बाद फ्रीज़र से निकाला है और फ्रीज़र को हाई टेम्परेचर में रखना है और ये काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। लेकिन इस icecream को स्मूथ टेक्सचर देने के लिए वापस एक बार हमें विस्क करना है या फिर आप इसे ग्राइंड कर सकते हैं। तो ये काफ़ी थोड़ा सा सॉलिड है अभी, तो यहाँ पे मैं हैंड विस्कर का यूज़ नहीं कर रही हूँ। तो आपके पास ब्लेंडिंग वाला जो भी जार हो, मेरे पास यहाँ पे चॉपिंग वाला जार लिया है फूड प्रोसेसर का, आप इसे भी ले सकते हैं अगर आपके पास है। नॉर्मली ब्लेंडिंग जार तो सभी के घर में होता है, आप वो ले सकते हैं। और सारे मिक्सचर को, icecream के मिक्सचर को इसमें डाल दिया है और एक बार अच्छे से चला देंगे इसे। तो इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे एक स्मूथ बैटर में इस पूरे icecream बेस को। तो आपने देखा icecream को सेकंड बार मैंने ब्लेंड किया है। पहली बार तो हैंड विस्कर से किया था और अभी मैंने मिक्सर जार लिया है। तो बस ये लास्ट प्रोसेस है इससे ब्लेंड करने का। अब मैंने यहाँ पे तीन से चार बड़े चम्मच भर के डाल दिया है ड्राई फ्रूट और मसालों का मिक्सचर, जिसकी वजह से पूरी तरह से rajbhog icecream का फ्लेवर आपको मिलेगा। ये POWDER जो है प्री मिक्स मिक्सचर है, जिसे मैंने thandai रेसिपी को बनाने के लिए रखा था, जिसे आप इसे icecream में भी यूज़ कर सकते हैं। और इस प्रीमिक्स POWDER को आप icecream बेस में डाल के एक ब्लेंड, एक बार ब्लेंड कर लेंगे ब्लेंडिंग जार में, या जैसे मैंने दिखाया आपको। तो इस icecream बेस को जब हमने दो बार विस्क किया, एक बार हैंड विस्कर से और एक बार मिक्सी जार में, तो ये डबल क्वांटिटी में इंक्रीज़ हो गया है। तो यहाँ पे बड़ा बॉल लिया है मैंने और जिसमें ट्रांसफ़र कर दिया और इसके ऊपर मैंने स्प्रिंकल कर दिया premix POWDER राजभोग वाला और कुछ रोज़ पेटल्स डाल दिए हैं, जिससे पूरा rajbhog icecream का फ्लेवर आएगा और लुक आएगा। और मैंने फ्रीजर में रख दिया था अठारह से उन्नीस घंटे के लिए, जो पूरी तरह से जम चुकी है ice cream as a smooth texture में। और बिल्कुल एयर टाइट ढक्कन लगा के रखें ताकि इसमें जो icecream है हमारी उसमें आइस क्रिस्टल ना बने। और आप इस तरह से स्कूप कर लेंगे icecream को और आप देख सकते हैं बिल्कुल बाज़ार वाली आइसक्रीम पार्लर वाली icecream आपको इसका टेक्सचर दिख रहा होगा, इसका लुक दिख रहा होगा और स्वाद तो बहुत ही लाजवाब है इसका। जब आप बनाएंगे खाएंगे तो आपको पता चलेगा। बस फ्रीज़र से फटाफट निकालें, सर्व करें और वापस ढक्कन लगा के जितना बच गया है फ्रीज़र में रख दें और जब मन हो तब आप इसे निकाल के सर्व करके खा सकते हैं। ऊपर से भी आप जब सर्विंग बॉल में सर्व करेंगे तो कुछ ड्राई फ्रूट्स चॉप करके डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे बादाम कुछ चॉप करके ऊपर से गार्निश कर दिया है। जो भी मैंने इसमें इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं उसे आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं, उसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप बिल्कुल ख़रीद सकते हैं या आपकी पास वाली किसी भी ग्रोसरी स्टोर से भी ख़रीद सकते हैं, वहाँ भी इज़िली मिल जाता है। तो आपने देखा मैंने किसी भी तरह का whipping cream का यूज़ नहीं किया है, जो मोस्टली icecream में यूज़ किया जाता है। तो बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ ये बन जाती है rajbhog icecream घर पर ही। तो इस गर्मी आप भी बनाइए इस rajbhog icecream को और इन्जॉय करिए। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा और ऐसी बहुत सारी रेसिपीज़ पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन बटन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आगे आने वाली नई रेसिपीज़ की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप मेरी नई रेसिपीज़ को मिस ना कर पाएँ। मिलती हूँ अगली नई वीडियो में नई रेसिपीज़ के साथ। Till then take care of yourself. Bye bye.